मुझे ये भी हमारे आज ये पेरिफिरल रोड पर मैं बहुत दिनों के बाद आया हूँ और अभी हमारे रोड का काम बहुत कुछ हुआ है अभी मेरी इच्छा है कि मेरे हाथ से बहुत से लोग रिटायर रोड काम न करने वाले हैं कुछ कॉंट्रेक्टर ब्लाक लिस्टेड हो किसी की बैंक गारंटी जब तक हो ये बैटे वे असुट के पदा दे के लिए याद रखना तुम अच्छा मेंटेनस करो आज मैंने देखा रोड बहुत गंदा मेंटेनस था हम आपको छोड़ेंगे नहीं और जो गंदा काम करें उनकी बैंक गैरंटी जब तक करने के बाद भी उनको हम लोग ब्लैक लिस्टेड कर देंगे और उनको नया टेंडर बरने नहीं देंगे जो अच्छा काम करेंगे उनके लिए मैंने अभी चेर्मन साब को कहा है कि हमारा जो कारेकरम होता है उसमें स्पेशल काटेग्री अबर्ड हम नया शुरू करेंगे जो मेंटरनस करने वाले ग्रीन मेंटरनस में जिनोंने प्लैंटेशन अच्छा किया है ऐसे हाइवे़ ऑपरेटर को और उसके लिए जिन्मेदार आरो और पीडी को और उस एजन्सी को हम हर साल पुरस्कार भी देंगे जो अच्छा काम कर उसको पुरस्कार विलेगा और जो गंदा काम करेंगे उसको सिस्टम से भगाने का काम करेंगे उसको बिल्कुल टिकने नहीं देंगे मैंने अभी राज्यमंत्री को कहा कि आप हर रोड से रेमिनिटीज में जाओ टाइलेट में जाओ और देखो और जहां खराबी होगा कंपनियों उनको वापस भेजने का काम करेंगे ब्लाक लिस्टे करेंगे और कहीं टेंडर नहीं भर सकेंगे इसे आलत कर देंगे तो आप कॉश्यस हो जाईए काम अच्छा करिए प्लैंटेशन करिए और जो आपको मिलता है इसमें देश के पर्यावरन के लिए आप देंगे आपको कुश्पार पहनाएंगे आपका सत्कार करेंगे आपको सर्टिविकेट देंगे और अच्छा काम नहीं करेंगे तो एने चाहिसे तुमारी चुट्टी करेंगे अब रोड का रेकॉर्ड बहुत हो गया अब हम विश्वका सबसे बड़ा रोड नेटवर्क अब हमको लोगों को रिटायर करना सस्पेंड करना कॉंट्र को ब्लैक लिस्टेड करना टर्मिनेट करना इसका रेकॉर्ड बनाना है मेरी बात को गंभीरता से लो अबर आपको लगता होगा तो मैंने राज्यमंत्री को कहा हर रोड पर घूमो और मैं भी घूमूंगा कल मै अच्छा काम मैंने देखा तामिलनाडू में था त्रिचनापली में वहां से कुम्बकरम में गया था और पटेल इंजिनेरिंग ने काम किया था मैंने अभी यादो जी को कहा मैं वो रोड पर कम से कम 15 किलोमेटर गया इतनी अच्छी क्वालिटी का काम हुआ कि मैं आपको बता नहीं सकता जो अच्छा काम करेगा उसको सन्मान मिलेगा और जो बूरा काम करेगा उसको सिस्टम से बाहर निकला जाएगा तो आप देखो आपको कौन से मार्या पर जाना है पर आज एने चायने देश के विकास में